हेलो दोस्तों, मैं सुधीर आपका अपने यूट्यूब चैनल एस Cricket में स्वागत करता हूं। इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं Australia vs West Indies के थर्ड टी ट्वेंटी मैच जो कि खेले जाने वाला है पर्थ के ऐतिहासिक ग्राउंड पे। तो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि इस वेन्यू पे कौन सा प्लेयर है जो रन स्कोर करके देगा, कौन सा बॉलर है जो विकेट मार के देगा। और सबसे बड़ी चीज़ मैं बता दे रहा हूँ आपको कि लास्ट प्लेइंग इलेवन के अकॉर्डिंग वेस्ट इंडीज़ का कोई भी ऐसा प्लेयर नहीं है जो इस वेन्यू पे खेला हो, ठीक है। तो यानी आपको ये सारी इनसाइट मैं देने वाला हूँ इस वीडियो में। साथ ही साथ टीम कैसे बनानी है आपको कल के मैच के लिए, उसके लिए स्ट्रेटजी प्रोवाइड करने वाला हूँ। और जो है हम किस तरीके से सिलेक्शन परसेंटेज का भी यूज़ करेंगे टीम को बनाने में, इसकी भी स्ट्रेटजी आपको देने वाला हूँ। तो अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस वीडियो को लाइक करिएगा। और अभी तक आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं हुए हैं तो जाइए टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो जाइए। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको जो है एक लिंक प्रोवाइड होगा, ठीक है। यहाँ पे आपको मोर का ऑप्शन दिखेगा, उस मोर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिखेगा आपको। लिंक पे क्लिक करेंगे तो टेलीग्राम अगर आप में इंस्टॉल होगा तो एक ज्वाइन का बटन है वो आपको दिख जाएगा, वहाँ पे जाके ज्वाइन हो जाएंगे सिंपली, ठीक है। तो आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो जाएंगे और वहाँ पे मैं आपको जो है फ्री में जीएल की टीम, हाँ जी फ्री में, बिल्कुल फ्री में वहाँ पे जीएल की टीम देता हूँ बिना एक रुपए लिए। ये पीडीएफ भी पोस्ट करता हूँ, साथ ही साथ लाइव जो है पिच रिपोर्ट क्या होने वाली है उस मैच की, उस पिच की, ये भी मैं वहाँ पे आपको पोस्ट करता रहता हूँ, ठीक है। ताकि आप जब भी अपनी जीएल की टीम बनाएं आपके पास वो डेटा की कोई कमी ना हो, ठीक है। आप एक अच्छी टीम बनाएं और अब जीएल में इम्प्रूव करें अपनी रैंक को और जीएल की नंबर वन जो है रैंक लाने की पॉसिबिलिटीज़ को बढ़ाएं, ठीक है। और इस वीडियो में भी आपके लिए वन थाउजेंड का गिव अवे है। आपको क्या करना है, सिंपल जो है दो क्वेश्चन का आंसर देना है। पहला question man of the match कौन होने वाला है, दूसरा क्वेश्चन जो है किसका स्ट्राइक रेट सबसे अधिक होगा, और आपको जो आंसर देना है वो इस फॉर्मेट में देना है, hashtag S cricket answer one और आंसर टू। हज़ार रुपये का पेटीएम है। टर्म्स एंड कंडीशन बस इतनी सी है कि ये जो है चैनल सब्सक्राइब होना चाहिए, टेलीग्राम चैनल मेरा ज्वाइन होना चाहिए, ठीक है। और ये वीडियो आप लास्ट तक देखिए बिना स्किप किए। वैसे भी आप लास्ट तक देखेंगे ही बिना स्किप किए, मुझे पूरा यकीन है, क्योंकि इस वीडियो में मैं बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको देने वाला हूँ। और इस वीडियो को अभी तक आप लाइक कर दिए होंगे, इतना मेरा ट्रस्ट है आप पे, इतना मैं विश्वास करके रखता हूँ, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो बिना देरी किए हुए, ठीक। और इस वीडियो में समझते हैं कि जो पर्थ का ग्राउंड है वो किसको ज़्यादा सपोर्ट करता है। यहाँ पे जो है, यहाँ पे हमेशा आप देखेंगे कि पेसर बॉलर को हमेशा जो है विकेट मिलता है।
ठीक है। हमेशा जो है आप पेसर्स को ही अपनी टीम में लेके चलेंगे तो ज़्यादा बेनिफिट होगा और हाई स्कोरिंग ग्राउंड नहीं है ये, मैं आपको क्लियरली बता दे रहा हूँ। तो ये भी देखना होगा कि कितना रन बनता है और कितना विकेट गिरता है यहाँ पे। तो आइए देख लेते हैं इस ग्राउंड का स्टैट्स। इस ग्राउंड पे अभी तक सात मैच खेले गए हैं, जिसमें से पहले बैटिंग करती हुई टीम केवल दो बार जीती है और जो है सेकेंड बैटिंग करती हुई टीम जो है पाँच बार जीती हुई है। यानी सेकेंड बैटिंग जो करता है उसको ज़्यादा चांसेस है कल का मैच जीतने का। टाई अभी तक एक भी मैच नहीं हुआ है। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर आप देख सकते हैं 135 रन है, यानी बहुत कम फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है। हाईएस्ट अभी तक 208 रन आठ रन है छः विकेट के नुकसान पे, और लोवेस्ट जो है इक्यानवे रन नौ विकेट के नुकसान पे है। तो ये है यहाँ की वेन्यू का स्टैट्स। अब देखना पड़ेगा कि कौन सा स्कोरिंग पैटर्न है ताकि हम प्रिडिक्ट कर सकें कि कल का जो है स्कोर क्या होने वाला है, उसके अकॉर्डिंग हम अपनी टीम को कल के मैच के लिए बनाएंगे। तो स्कोरिंग पैटर्न की बात कर लेते हैं। तो सात में से पाँच बार जो है डेढ़ सौ से कम रन बनाए। देखिए क्लियरली पाँच बार जो है डेढ़ सौ से कम रन बना है। स्कोरिंग स्कोर बिटवीन 150 से लेके एक सौ उनसठ के बीच में एक बार, एक सौ उनसठ से लेके एक सौ नवासी के बीच में एक भी बार बार नहीं, और 190 से लेके से ऊपर जो है मात्र एक बार जो है रन बना हुआ है। ठीक, तो ये है स्कोरिंग पैटर्न कल के मैच के लिए। अगर वेस्ट इंडीज पहले बैटिंग करती है तो ये मान के चलिए कि डेढ़ सौ से नीचे बुक हो जाना है उनको। अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करती है तो हो सकता है कि जो है वो डेढ़ सौ से ऊपर रन बनाए। ठीक, तो टोटली डिपेंड्स ऑन अ कि टॉस किस तरीके से होने वाला है, और जो टॉस जीतेगा कल के मैच के लिए डेफिनेटली वो बॉलिंग करे करेगा ही करेगा, क्योंकि जो है सेकेंड इनिंग में आपके स्टैट्स आपने देखा कि सेकेंड इनिंग में जो टीम है वो कितनी बार जीती हुई है, पाँच बार जीती हुई है मैचेस को। ठीक, अब हम देख लेते हैं कुछ सैंपल साइज़ कि किसको पेसर को विकेट मिलता है या स्पिनर को विकेट मिलता है, ताकि आपको क्लियरिटी हो जाए कि हाँ मुझे पेसर लेना है और मुझे स्पिनर लेना है। दूसरी चीज़ आपको ये भी क्लियर हो जाएगा कि कितने स्कोर रिसेंटली उस पिच पे कितने स्कोर बने हुए हैं। ठीक है, तो इससे जो है आपको एक आइडिया चल जाएगा कि हमको किस टाइप का और कितना जो है स्कोर प्रेडिक्ट करना है। तो अब मैं सैंपल साइज़ पहले मैच का दिखा रहा हूँ मैं आपको। इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका का मैच है। इंडिया 133 रन बनाई नौ विकेट के नुकसान पे, और साउथ अफ्रीका जो है एक सौ सैंतीस रन बनाई पाँच विकेट के नुकसान पे। यहाँ भी देखिए कि पाँच विकेट गिरा हुआ है। इस मैच में जो है पेसर को देखिए बारह विकेट गिरा मिला है, जिसमें से सॉरी बारह विकेट मिला है। अगर टोटल विकेट्स की बात किया जाए तो चौदह विकेट गिरा हुआ है, जिसमें से बारह विकेट किसको मिला हुआ है, पेसर को मिला हुआ है, और एक विकेट मात्र जो है स्पिनर को मिला हुआ है। नीदरलैंड वर्सेस पाकिस्तान की अगर हम बात करें तो नीदरलैंड इक्यानवे रन छः नौ विकेट के नुकसान पे, ठीक है, पंचानवे रन बनाई पाकिस्तान चार विकेट के नुकसान पे, ये भी खो दी थी। इस मैच में भी टोटल अगर हम बात करें तो तेरह विकेट गिरा है और तेरह में से आठ विकेट जो है पेसर ने लिया है और तीन विकेट जो है स्पिनर ने लिया है, आप क्लियरली देख सकते हैं। फर्स्ट इनिंग में जो है पाँच विकेट पेसर और तीन विकेट स्पिनर, यहाँ पे भी फर्स्ट इनिंग में आठ विकेट पेसर और सेकेंड इनिंग में चार विकेट स्पिनर है। जिम्बाब्वे की अगर हम बात करें तो जिम्बाब्वे एक सौ तीस रन बनाई आठ विकेट के नुकसान पे, ठीक है, और पाकिस्तान एक सौ उनतीस रन बनाई आठ विकेट के नुकसान पे। अब पेसर को इस टोटल में टोटल में सोलह विकेट गिरा, ठीक है, सोलह विकेट दोनों इनिंग में मिला के देखूँ तो इसमें से पेसर को कितना विकेट मिला हुआ है, पाँच चार नौ विकेट मिला हुआ है, और स्पिनर को कितना विकेट मिला है, छः विकेट मिला हुआ है, ठीक है। चौथे सैंपल साइज मैच की बात करें तो श्रीलंका वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का मैच था, एक सौ संतावन रन छः विकेट के नुकसान पे, और ऑस्ट्रेलिया जो है एक सौ अंठावन रन बना दी तीन विकेट के नुकसान पे। इसमें भी पेसर को जो है आपको देखिए चार विकेट मिला हुआ है और स्पिनर को भी चार विकेट मिला हुआ है। टोटल जो विकेट गिरा है वो नौ विकेट गिरा हुआ है। अभी तक इन सात मैचेस की बात की, इन चारों मैचेस की बात किया जाए तो जो है तैंतीस विकेट पेसर को मिला हुआ है और चौदह विकेट जो है स्पिनर को मिला हुआ है। स्पिनर ने फर्स्ट इनिंग में देखिए आठ विकेट लिया है और सेकेंड इनिंग में छः विकेट। वहीं अगर पेसर की हम बात करें तो इक्कीस विकेट फर्स्ट इनिंग में है और बारह विकेट जो है आपका सेकेंड इनिंग में है, ठीक। यानी आपको पेसर को ज़्यादा तवज्जो देना है। और रिसेंटली जो तीन चार मैचेस हैं, ये तीन चार मैचेस में आप देख सकते हैं कि इसमें तो भयंकर तरीके से पेसर को विकेट मिला हुआ है, लास्ट के मैच को अगर छोड़ दिया जाए तो, है ना, लास्ट के मैच को छोड़ दिया जाए तो। यानी आपको क्या लेना है, पेसर लेना है। तो किस टाइप का पेसर लेना है ये भी जानना बहुत ज़रूरी है। तो आइए हम देख लेते हैं कि अभी तक यहाँ पे बॉलर किस टाइप के बॉलर जो हैं वो ज़्यादा इफेक्टिव रहे हैं पिछले सात मैचेस में। तो सात मैच का यहाँ पे डेटा है। लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर की बात किया जाए तो फर्स्ट इनिंग में तेरह विकेट है, सेकेंड इनिंग में आठ विकेट है। अगर लेफ्ट आर्म स्पिनर की बात किया जाए तो फर्स्ट इनिंग में दो विकेट और सेकेंड इनिंग में एक भी विकेट नहीं है। यानी लेफ्ट आर्म स्पिनर को लेके कल के मैच में नहीं चलना है। राइट आर्म फास्ट बॉलर की बात किया जाए तो इकतीस विकेट फर्स्ट इनिंग में है और तेरह विकेट जो है सेकेंड इनिंग में है। यानी अगर पेसर को ज़्यादा अगर मदद मिलती है तो फर्स्ट इनिंग में मदद मिलती है, और स्पिनर को देखिए सेकेंड इनिंग में ज़्यादा मदद मिलती है अगर कंपेयर करेंगे फर्स्ट इनिंग से तो। या राइट राइट आर्म स्पिनर अगर है तो फर्स्ट इनिंग में सात विकेट है, यहाँ क्या है दस विकेट है। तो अगर आपको स्पिनर लेना है तो आप किसको लेंगे, राइट आर्म स्पिनर लेंगे, वो भी सेकेंड इनिंग में जो बॉलिंग करेगा उसमें ही से ही किसी टीम को लेंगे, किसी टीम के प्लेयर्स को। अगर हमको यहाँ पे फास्टर लेना है तो हमें राइट आर्म फास्टर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और राइट आर्म फास्टर में भी आप फास्टर उनको लेंगे जो पहले आ, क्या नाम है, पहली इनिंग में पेसर बॉलर हो उनको, चाहे वो लेफ्ट आर्म हो चाहे राइट आर्म हो, लेकिन पहली इनिंग में अगर पेसर बॉलर चूज़ कर रहे हैं तो पेसर बॉलर वो वाला बॉलर लीजिए जो पहले इनिंग में बॉलिंग करेंगे। जैसे मान लीजिए कल का मैच है ऑस्ट्रेलिया वर्सेस वेस्ट इंडीज़ का, उसमें अगर वेस्ट इंडीज़ पहले बैटिंग कर रही है तो आपको क्या करना है, ऑस्ट्रेलिया के पेसर बॉलर को लेके चलना है और वेस्ट इंडीज़ के स्पिनर्स को लेके चलना है। एक स्पिनर अगर आप चूज़ करते हैं तो, अदरवाइज फास्टर बॉलर लेके चलेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी कल के मैच के लिए, ठीक है। अगर हेड टू हेड मैचेस की बात किया जाए, और एक चीज़ और है कि अगर वेस्ट इंडीज़ कल बैटिंग करती है तो जो स्कोर होगा वो बहुत स्मॉल स्कोर होगा, ठीक है।
ऑस्ट्रेलिया बैटिंग करती है तो भी जो स्कोर होगा वो बहुत बड़ा स्कोर नहीं होगा, ये भी मान के चलते हैं। तो जो कल की टीम बनाइएगा वो बॉलिंग पर्सपेक्टिव से टीम बनाइएगा, बॉलर को ज़्यादा तवज्जो दीजिएगा कल के मैच के लिए, है ना, रादर देन बैट्समैन के। अभी तक इनके हेड टू हेड मैचेस की बात किया जाए तो 21 मैच खेला गया इन दोनों के बीच, 10 मैच जो है वेस्ट इंडीज़ जीती है और 11 मैच जो है आपकी ऑस्ट्रेलिया जीती है। लास्ट के दो मैच देखिए वेस्ट इंडीज़ हार चुकी है और लास्ट के दो मैच जो है ऑस्ट्रेलिया जीत चुकी है इनसे, है ना। ये आखिरी शायद टी ट्वेंटी मैच है इनका। अब हम बात कर लेते हैं ऑस्ट्रेलिया की प्लेइंग इलेवन की। बट प्लेइंग इलेवन से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, सिलेक्शन परसेंटेज वाला, जो मैंने लास्ट स्टार्टिंग में ही बोला था कि हमें सिलेक्शन परसेंटेज को भी ध्यान रखना है जब आप अपनी टीम बनाएंगे तो। तो आपको क्या करना है, कॉपी और पेन लेना है और अपने पेज को तीन पार्ट में डिवाइड कर लेना है। क्यों कर लेना है अभी पता चल जाएगा आपको। आपके पास 11 प्लेयर एक टीम के हैं, 11 प्लेयर एक टीम के हैं, टोटल मिला के 22 प्लेयर हैं और उन 22 प्लेयर को हमको तीन कैटेगरी में डिवाइड करना है। This is the first category, ये पहली कैटेगरी है, ये दूसरी कैटेगरी है और ये तीसरी कैटेगरी है। तो पहले कैटेगरी में आपको कौन से प्लेयर रखने हैं, जो जिनका सिलेक्शन परसेंटेज क्या हो, सत्तर परसेंट से ऊपर हो। सेकेंड वाले में सत्तर परसेंट से नीचे वाला और तीस परसेंट से ऊपर वाले को रखना है, ठीक है। और इसमें जो है तीस परसेंट से नीचे वाले को जितने भी प्लेयर होंगे उनको रखना है, ठीक है, तीस परसेंट से नीचे वाले सिलेक्शन परसेंटेज को, ठीक है। तो यहाँ पे एक लिस्ट बन के आ जाएगी आपके पास बाईस प्लेयर की, जो तीन कैटेगरी में डिवाइडेड है। कुछ प्लेयर इस वाले में होंगे, कुछ प्लेयर इस वाले कैटेगरी में होंगे और कुछ प्लेयर जो है थर्ड वाले कैटेगरी में होंगे। तो अब किस कैटेगरी से कितना प्लेयर लेना है ये बहुत जानना इंपॉर्टेंट है। ये जो डेटा मैं बता रहा हूँ ये 80 परसेंट मैंने टीमों को लगभग 70 से 80 टीम एनालाइज करने के बाद बता रहा हूँ कि यहाँ से आपको चार प्लेयर लेना है, यहाँ से आप चार प्लेयर लेना है और यहाँ से आप तीन प्लेयर ले सकते हैं। या फिर यहाँ आप चार अगर प्लेयर कर रहे हैं तो यहाँ से आप जो है तीन प्लेयर करिएगा, यहाँ से फिक्स कर दीजिए कि चार प्लेयर ही हमको लेके कल के मैच के लिए चलना है, ठीक है। इस तरीके से आपको कल के मैच के लिए टीम बनानी है, इसको सिलेक्शन परसेंटेज को ध्यान में रखते हुए, ठीक है। तो अब एक बार आपने सेट कर दिया कि इतने इतने प्लेयर इतने इतने ग्रुप से लेना है, तो किस प्लेयर को आपको लेंगे, इसमें से अगर आपको चार प्लेयर सेलेक्ट करना है तो कौन से प्लेयर होंगे जिनको चार प्लेयर हम सेलेक्ट करेंगे। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उनका रिसेंट रिकॉर्ड देखना पड़ेगा, उनका हेड टू हेड रिकॉर्ड देखना पड़ेगा, उनका वेन्यू पे रिकॉर्ड देखना पड़ेगा, उनका ओवरऑल रिकॉर्ड देखना पड़ेगा। उसके इन चारों डेटा के बेसिस से हम क्या करेंगे, ये डिसाइड करेंगे कि हमको इस प्लेयर को लेके चलना है और इस प्लेयर को ड्रॉप करके चलना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं पॉसिबल प्लेइंग इलेवन और उनका रिसेंट रिकॉर्ड, ताकि जब आप टीम बनाएं, आप प्लेयर्स को चूज़ करें तो आपके पास जो है वो सारी इन्फॉर्मेशन हो, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं ऑस्ट्रेलिया की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन क्या होने वाली है। जॉश इंग्लिस और जो है डेविड वार्नर ओपनिंग करने आएंगे, नंबर तीन पे मिचेल, नंबर चार पे मैक्सवेल, नंबर पाँच पे स्टोइनिस, नंबर छः पे टिम डेविड, नंबर सेवन पे मैथ्यू वेड, नंबर एट पे एडम जम्पा, नंबर नौ पे जो है स्पेंसर, नंबर टेन पे जो है आपके जेसन बेरेंडॉर्फ और नंबर इलेवन पे जो है जॉश हेजलवुड। तो ये होने वाली है कल के जो है पॉसिबल प्लेइंग इलेवन ऑस्ट्रेलिया की तरफ से। अब ये तो पता चल गया कि पॉसिबल प्लेइंग इलेवन ये है, तो स्टार्टिंग ओवर में बॉलिंग कौन करता है और डेथ ओवर में बॉलिंग कौन करता है ये भी पता करने की ज़रूरत है, क्योंकि हमें ये चीज़ देखना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिसकी पॉसिबिलिटी स्टार्टिंग ओवर और डेथ ओवर में जो बॉलर बॉलिंग करते हैं उनकी पॉसिबिलिटी जो है विकेट लेने की ज़्यादा बन जाती है फास्ट बॉलरों की। तो इसलिए हमको कल के मैच के लिए सबसे पहले तो फास्ट बॉलर चूज़ करना है, और फास्ट बॉलर कौन चूज़ करेंगे, कौन सा चूज़ करेंगे, जो स्टार्टिंग ओवर में भी बॉलिंग करता हो, जो मिडिल ओवर में बॉलिंग करता हो, उन फास्ट बॉलरों को ज़्यादा चूज़ करने की ज़रूरत है कल के मैच के लिए। तो आइए देखते हैं, बेरेंडॉर्फ, जॉश हेजलवुड और स्पेंसर मिलके जो है स्टार्टिंग के ओवर ख़त्म कर देते हैं। डेथ ओवर में जॉश हेजलवुड, स्पेंसर और बेरेंडॉर्फ मिलके जो है डेथ ओवर भी ख़त्म कर देते। तो इन तीनों में से आपको किसी दो को चूज़ करके चलना है कल के मैच के लिए। अब उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उनका रिकॉर्ड देखना पड़ेगा। तो ये स्टार्ट करते हैं रिकॉर्ड देखना। पहले हम देखते हैं जॉश हेजलवुड, तो सॉरी जॉश इंग्लिस, तो चार चौ उनतालीस पैंतीस नौ पैंसठ बारह अट्ठारह, ये है इनका recent form. Head to head में बाईस का एवरेज है, वेन्यू पे अभी तक खेले नहीं है। ओवरऑल टी ट्वेंटी में जो है तीस का एवरेज है। अगर हम बात करें डेविड वार्नर की तो बाईस सत्तर ग्यारह बयालीस चार सोलह इक्कीस और हेड टू हेड में आपके पैंतालीस का एवरेज है, वेन्यू पे भी पैंतालीस का एवरेज है, ओवरऑल चौंतीस का एवरेज। तो जीएल की टीम में आप इनको ट्राई करके चलेंगे। ये आपके क्या हैं, आपके फिक्स प्लेयर हैं, इनको तो ट्राई करना ही करना है कल के मैच के लिए, इतना याद रखिएगा। अब हम जॉश इंग्लिस को भी आप लेके चल सकते हैं, लेकिन जॉश इंग्लिस को अगर आप अगर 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 ऑस्ट्रेलिया पहले बॉलिंग करती है ना, अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बॉलिंग करती है तो आप जो है जॉश इंग्लिस को लेके चल सकते हैं, लेकिन पहले बैटिंग अगर ऑस्ट्रेलिया करती है तो जॉश इंग्लिस को ड्रॉप करके चलिएगा, इतना बता दे रहा हूँ। और वेस्ट इंडीज़ के अगे वेस्ट इंडीज़ के जो फ्रंट लाइन बॉलर हैं उनको आप अपनी टीम में लेके चलिएगा कल के मैच के लिए, ठीक है। अब मिचेल मार्श की बात किया जाए तो मिचेल मार्श का जो वेन्यू पे स्कोर है वो सत्ताईस का है, हेड टू हेड में उनतालीस का है और दो हज़ार बाईस से लेकर दो हज़ार चौबीस तक उनतालीस का है, ठीक है। ये है इनका फॉर्म उनतीस सोलह पंद्रह जीरो एक सौ सतहत्तर जीरो चौबीस, ये है इनका रीसेंट फॉर्म। तो कल के मैच के लिए जीएल में ये आपके बहुत बड़े खिलाड़ी हैं, ये फिक्स प्लेयर तो है ही और प्लस जो है ये प्रबल दावेदार है कल कल का कैप्टन और वाइस कैप्टन बनने का मुझे पूरा यकीन है कल के मैच के लिए। ग्लेन मैक्सवेल ने लास्ट इनिंग में बहुत मारा था कुत्तों की तरह, ठीक है। हेड टू हेड में आपके पैंतीस का एवरेज है इनका और वेन्यू पे तेईस का है, तो कल के मैच के लिए हम इनको ड्रॉप करके चल सकते हैं, इतना याद रखिए। मार्कस स्टोइनिस को कल के मैच के लिए मैं अपनी टीम में रखूँगा। क्यों रखूँगा? क्योंकि ये देखिए तीन विकेट भी है, दो विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, तीन विकेट। सबसे बड़ी बात वेन्यू पे उनचास का एवरेज है और हेड टू हेड में आपका तेरह का एवरेज है, तो कल के मैच के लिए आप जीएल में इनको ट्राई करेंगे, पहली चीज़। और दूसरी चीज़, ये कैप्टन और वाइस कैप्टन के भी प्रबल दावेदार हैं कल के मैच के लिए, ठीक है। तो वाइस कैप्टन और कैप्टन भी आप बना के चल सकते हैं कल के मैच के लिए, है ना। अब हम बात करते हैं टीम डेविड की। तो टीम डेविड लास्ट मैच में अच्छा खेले, इकतीस रन, सैंतीस रन, दो रन, जीरो रन, अट्ठाईस, दस और बीस, ये है टीम डेविड का स्कोर। रिसेंट फॉर्म की अगर रिसेंट फॉर्म की बात करें, हेड टू हेड में चौबीस का एवरेज है। वेन्यू पे अभी तक कुछ खासा कर नहीं पाए हैं और जो है उन उन 2022 से लेके 2024 तक अभी 19 का एवरेज है इनका। तो कल के मैच के लिए इनको रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए, अकॉर्डिंग टू द डेटा इनको आप ड्रॉप करके कल के मैच के लिए चल सकते हैं। बट अगर आप एसएल खेल रहे हैं तो एसएल की टीम में आप इनको कंसीडर करके चलिएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि मैथ्यू वेड की। तो मैथ्यू वेड कल बहुत नीचे आ रहे हैं खेलने के लिए, इसलिए मैं इनको ड्रॉप करके चलूँगा। एडम जम्पा किसी भी विकेट पे ये एक या दो विकेट ले ही लेते हैं, तो इसलिए मैं कल के मैच के लिए इनको लूँगा अपनी टीम में, है ना। स्पेंसर की बात करें तो लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर है भाई, तो ये जो है कल के मैच के लिए ये दोनों ही आपके अपनी टीम में चाहिए। बेरेंडहॉफ को आप एक पल को ड्रॉप कर सकते हैं, बट कल के मैच के लिए ये दोनों ही दोनों अपनी टीम में चाहिए, इतना याद रखिएगा। बेरेंडहॉफ एक एक जीरो एक तीन एक दो विकेट है, है ना। बहुत मैच से इसका भी विकेट नहीं आ रहा है, तो कल के मैच के लिए ये भी आपका एक ट्रम्प प्लेयर बन सकता है, ठीक है। और यहाँ से मैं बता दूँ आपको कि स्टोइनिस को आप जो है कैप्टन और वाइस कैप्टन के प्रबल दावेदार हैं, मिचेल मार्श भी हैं, ठीक है, और ये दोनों तो हैं ही, ठीक। तो ये रही एनालिसिस मेरे अकॉर्डिंग जो है आपकी ऑस्ट्रेलिया टीम की। अब हम बात करते हैं आपके वेस्ट इंडीज़ टीम की। तो वेस्ट इंडीज़ की जो पॉसिबल इलेवन है वो है Charles, Brandon King, Nicholas Pooran, Rovman Powell, Shai Hope, Andre Russell, Shepherd, Rutherford, फिर मारियो रोमारियो शेफर्ड, फिर उसके बाद जेसन होल्डर, अकील हुसैन और अल्जारी जोसेफ। तो ये होने वाली है कल के मैच के लिए प्लेइंग इलेवन वेस्ट इंडीज़ की तरफ से। अब हम बात कर लेते हैं स्टार्टिंग ओवर में कौन बॉलिंग करता है और डेथ ओवर में कौन बॉलिंग करता है। तो अकील हुसैन, अल्जारी जोसेफ और होल्डर, ये तीनों मिलके जो है स्टार्टिंग ओवर में बॉलिंग करते हैं और डेथ ओवर में आंद्रे रसल, मॉरियो शेफर्ड और जो है अल्जारी जोसेफ मिलके ये ख़त्म कर देते हैं डेथ ओवर में। तो यहाँ कल के जो मैच के लिए अगर हम बात करें कि किसको लेना है, तो बैटिंग में आप जैसन चार्ल्स चौबीस बयालीस एक दो छब्बीस, ये है इनका स्टार्टिंग स्कोर और बैरन बैरन ब्रैंडन किंग, ये दोनों ही प्लेयर मैं कल के मैच के लिए ड्रॉप करके चलूँगा, क्योंकि मैं उस साइड से, ऑस्ट्रेलिया के साइड से, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया की साइड से मैं हैज़लवुड को भी ले रहा हूँ, मैं स्पेंसर को भी ले रहा हूँ, और हो सकता है कि जो है आपको कल की टीम में, ठीक है, आपको बेरेंडॉप भी देख देखने को मिल जाए। तो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिलेगी, सिंपली जाके ज्वाइन हो जाइएगा। उससे एट मेरी टीम से एटलीस्ट खेलेंगे तो ये तो श्योरिटी होगी होगी, प्लस आपको अगर अपनी टीम बना के खेलना है तो एक रेफरेंस मिलेगा कि इसके अकॉर्डिंग अपनी टीम को बनाना है, है ना। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ आपसे बार बार कि जाइए और टेलीग्राम चैनल ज़रूर है कि ज्वाइन हो जाइए, ठीक है, वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। निकलस पूरन कल के मैच के लिए अभी बहुत बहुत दिन से इनिंग ठीक से आई नहीं है, लेकिन कल का जो मैच है वो फास्ट एंड ट्रैक है, तो इसलिए मैं मैं मुझे ऐसा लग रहा है कि निकलस पूरन वहाँ पे चल सकते हैं, ठीक है, निकलस पूरन वहाँ पे चल सकते हैं, इसलिए जो है आप निकलस पूरन को जीएल में ट्राई कर सकते हैं, एसएल में भी ट्राई कर सकते हैं, ठीक है, इतना याद रखिएगा। रामपाल पावेल को मैं कल के मैच के लिए ड्रॉप करके चलूँगा, क्योंकि लास्ट में इन्होंने तिरसठ रन की इनिंग खेल दी है, तो अब पता नहीं अगली इनिंग कब आए अच्छी, ठीक है, इसलिए मैं नहीं इनको लेने वाला हूँ। शाई होप को भी कल ले, मैं कल के मैच के लिए ड्रॉप करके चलूँगा। रसल को अपने मैच में, अपने टीम में लेके चलूँगा। रदरफोर्ड को भी अपनी टीम में मैं कल के मैच के लिए लेके चलने वाला हूँ, सॉरी रदरफोर्ड को मैं ड्रॉप करके चलूँगा और रोमारियो शेफर्ड को अपनी टीम में कल के मैच के लिए लेके चलने वाला हूँ। जेसन होल्डर भी मेरे टीम में होने वाले हैं कल के मैच के लिए। अकील हुसैन को मैं ड्रॉप करूँगा क्योंकि वहाँ पे स्पिनर्स का कोई भी काम नहीं है। अकी और जेसन होल्डर की बात किया जाए तो हेड टू हेड में अभी तक यहाँ पे पंद्रह का एवरेज है, और मैंने जैसा बताया स्टार्टिंग में कि कोई भी प्लेयर अभी ऐसा नहीं कि जो इस वेन्यू पे खेला हो, आप देख सकते हैं डेटा के अकॉर्डिंग, है ना। तो यहाँ पे खेलने का एक्सपीरियंस तो नहीं है। और अलजारी जोसेफ की बात किया जाए तो एक दो एक दो तीन हर मैच में विकेट मारते हैं, हेड टू हेड में चार मैच में आठ विकेट मार चुका है बंदा, तो जीएल में आप इनको ट्राई करके चलिएगा, है ना। और इधर से आपको अगर कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना है तो आप रसल को बना सकते हैं, पहली चीज़। आप निकलस पूरन को बना सकते हैं, दूसरी चीज़। और तीसरा, अगर आपको बहुत रिस्क लेना है तो आप मारियो शेफर्ड को बना सकते हैं, ठीक है। ये भी एक खतरनाक ऑप्शन होगा कल के मैच के लिए आपके लिए, ठीक है। तो ये रही एनालिसिस मेरी तरफ से अभी तक टीम की। अब हम बात कर लेते हैं कि आपको स्ट्रेटजी कौन सी फॉलो करनी है। तो स्ट्रेटजी में आपको सबसे पहले तो टारगेट डिसाइड करना है कि टारगेट क्या होने वाला है। तो अगर वेस्ट इंडीज खेलेगी पहले तो 150 रन से तो नीचे ही बनाएगी, इतना याद है। और 150 रन से नीचे अगर बनाएगी तो इसके बल्लेबाज नहीं चलेंगे। और आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन की इसको बनाना है ऑस्ट्रेलिया टीम के जो है गेंदबाज को, है ना।
बॉलर्स को, इतना याद रखिएगा, बॉलर्स को बना के चलना है, ठीक है। अगर वेस्ट इंडीज़ पहले बैटिंग करेगी तो 150 रन से नीचे रहने वाली है, ठीक। तो यहाँ पे आपने क्या करना है, बॉलर्स को बना के चलना, और बॉलर्स में भी आप ये कोशिश करिएगा कि पेसर को बना के चलें तो ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है कैप्टन और वाइस कैप्टन। इसलिए मैंने स्टीव स्टॉइनिस का जो है प्रेफरेंस ज़्यादा दिया है, क्योंकि स्टॉइनिस की आजकल बॉलिंग अच्छी चल रही है, प्लस वो बैटिंग अभी चल जाएगी तो बैटिंग में भी अच्छा खासा स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। अगर मान लीजिए कि ऑस्ट्रेलिया की जो है क्या है, ऑस्ट्रेलिया की अगर बैटिंग आए, है ना, बैटिंग आए, तो मैंने बोला है कि आप जो है जॉस इंग्लिश को ट्राई कर सकते हैं, है ना, जॉस इंग्लिश को ट्राई कर सकते हैं, मार्श को ट्राई कर सकते हैं, और मार्श को जो है आप कैप्टन और वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं, ठीक है। मैक्सवेल तो आपको अपनी टीम में चाहिए ही चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद जो है आप स्टॉइनिस को अपनी टीम में रखेंगे और इधर से बल्लेबाज रखेंगे, ज़्यादा बल्लेबाज और गेंदबाज जो है इधर से ही रखिएगा, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये है कि ऑस्ट्रेलिया की तरफ से ही रखिएगा। और दूसरी चीज़ ये है कि आप जो है अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग कर रही है तो जो टीम बनाइएगा वो ऑस्ट्रेलिया के फेवर में ही बनाइएगा, यानी आठ तीन के कॉम्बिनेशन से टीम को बनाइएगा। तीन प्लेयर किसके होने चाहिए, वेस्ट इंडीज़ के होने चाहिए, और आठ प्लेयर किसके होने चाहिए, आपके ऑस्ट्रेलिया के होने चाहिए, इतना याद रखिएगा। बैट्समैन और बॉलर लेके इस तरीके की स्ट्रेटजी के साथ अपनी टीम बनाइएगा। और फिर एक उल्टा इसकी टीम बना दीजिएगा कि तीन प्लेयर किसके हों, ऑस्ट्रेलिया के हों, और आठ प्लेयर किसके हों, आपके वेस्ट इंडीज़ के हों, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपनी टीम को बना के चलिएगा, पॉसिबल कॉम्बिनेशन आपको अपनी टीम में बना के चलना है, इतना याद रखिए, है ना। और एक टीम कल के मैच के लिए अगर वेस्ट इंडीज़ पहले बैटिंग कर रही है ना, वेस्ट इंडीज़ अगर पहले बैटिंग कर रही है तो आप जो है वेस्ट इंडीज़ के लगभग एक से दो गेंद बल्लेबाज लीजिएगा और एक ही दो गेंदबाज लीजिएगा, आठ तीन के कॉम्बिनेशन से ही बना के चलिएगा, ठीक है। बट आठ में से कम से कम पाँच से छः बॉलर आप जो है ऑस्ट्रेलिया की तरफ से सेलेक्ट कर लीजिएगा, और जो दो या तीन प्लेयर जो बचेंगे वो टॉप ऑर्डर क्या होने चाहिए, टॉप ऑर्डर बैट्समैन होने चाहिए, कि ताकि वो क्या करें, चेस कर रहे हैं एक विकेट के नुकसान पे या दो विकेट के नुकसान पे, बस इतना ही, ठीक है। इस तरीके की थिंकिंग के साथ आप अपनी कल के मैच के लिए टीम बनाइए, ठीक है। पक्का है कि आपकी जीएल की रैंक इंप्रूव होगी। अगर मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो डेफिनेटली आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, ठीक है। और मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन होना ना भूलिएगा, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है दोस्तों। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, जय हिंद।